नमस्कार दोस्तों मैं अजय प्रकास जंजवार.com से जैसा कि आप जानते हैं जंजवार अपनी थाती अपने विराशत के नाम से हम लोग एक कारिक्रम करते हैं हमारी कोशिस होती है कि देश के इतिहास संस्कृती समाज के लिए दिये जा रहे योगदान को लेकर हम आप तक पहुँचें। हम उसी सिलसले में इस वक्त हर्याना के मेवाद छित्र में हैं। मेवाद छित्र के जाने माने लेखक इतिहास के जानकार सिदीक अहमद मेव से हमारी आज मुलाकात होगी। उन्होंने एक किताब लिखी है मेवाद एक खोज। और इस किताब को उन्होंने यहां के युवाओं को यहां के पीडियों को सुपूर्द किया है। सिद्धीक साहब आपका जंजवार में स्वागत है हम आपसे जानना चाहेंगे जो आपके हाथ में यह पुस्तक है मेवात एक खोज इसका पहला संस्क्रण 1997 में में आया फिर आज दूसरा इस साल आया है इसका मूल बात क्या है किताब की इस किताब में जो मेवात के मेव मुसलिम्स हैं उनके बारे में यह किताब है किताब है कि लोग कब और कहां से किन हालात में भारत में आये और भारत में और पूरी दुनिया में कहां कहां इस वक्त मेव रहते हैं तो इस किताब के दो हिस्से हैं एक हिस्से में तो मेवात की उ कुबूल किया और उनका जो सामाजिक दाइरा भाचा है जो पारे पाल और बावन गोतों में बटे हुए हैं पूरी मेयोकों तो उसके उपर पहले हिस्से में हमने विस्तार से परकास डाला है दूसरे हिस्से में में का जो राजनेतिक जीवन रहा है जब से यह लोग मतलब व हमने पूरा विवरंड और पूरे पूरे सबूतों के साथ संदर्बों के साथ किताब में लिखा आप पेसे से इंजिनियर हैं जाहिर तो पर आपने कोसिस की होगी कि इसकी साइंटिफिक अप्रोच मतलब इसकी वैग्यानिक्ता को भी इतिहास में बनाए रखा जाए तो य लोग तो वह हमने अभी तक किसी को पता नहीं था कि महावारत का नुंक थे और किस रोख है वो पाइड़ों की माह में दोकी थे और मदर अले कोरों की तरफ से लड़ा था और जो जो तो मर में थैं तवर मिंहें वह पांड़ों की तरफ की तरफ लड़े थे मतलब दोनों त्रब टैने के लोगे पांडु की तरफ वी और कोरह की कि तरफ परिवार तो इसके अलावा मसलिम होते थे टहसे तैसे यांज्ट हैं हिंदू से मुसलमान या क्या डब्र Kनवर्टिड हैं घुरे पाल है मतलब आप पीडियां कानदान को बड़े गोथ खाब कह सकते हैं तो चार वो तोमर हैं और फिर दो जो पाल हैं वो सूरिय वनसी तो इस तरह यह पूरा एक तीर भी पाले जिसे पर लागड़ कहते हैं वो चोहान तो इस तरह से पूरे कनवर्टिड हैं और इनका पहला कनवर्जन साथ सो बारे में मुहमंद बिन कासिम के वक्त हुआ था उसके बाद 1038 से और 1053 तक सेयद साला और मशूद गाजी के टाइम में कनवर्जन हुआ है और फिर ग्यारे सो बाणवे में पाजमु इनुदिन चिस्ति के टाइम मे एक बड़ा कनवर्जन हुआ है और फिरोसा तुबलक के टाइम में मेयो का एक बहुत जो आजकल खांजादा कहलाते हैं उनका कनवर्जन इस तरह तकरीबन 600 साल का यह पूरा पिरिड है जिसमें पूरी मेयो को जो है वो इसलाम में दाकिल हुए और जो लोग इसलाम में नह जादी के संगहर्स और उसके पहले अंग्रेजों के आने में वह इनके ताबों में कुछ धर्ज है 1857 का हमने पूरा पूरा डिटेल में जो मेवाद का यह गुड़गावा डिस्टिक उसका जो हिस्सा था उसके आबादी एक लाग दस हजार थी उसके अंग्रेजों के अकेले मेवाद च्छित का भी जो डिस्टिक गुड़गावा का इस नहीं कि दो हिस्से उस वक्त एक अलवर स्टेट में था और एक भरतपूर स्टेट में था इसने संगहर्स किया था बाहदर साह के साथ बाहदर साह की मदद के लिए दिल्ली यहां से लोग गए और यहां तो किताबें तो सदीव सिदीग साहब किसी भी मसले पर लिखी जा सकती थी आपने इतिहास को ही क्यों चुना थे दरसल में बच्पन से ही सोचता था कि जाटों का मराठों का सिक्कों का इतिहास है हमारा इतियास कहा गया तो उस फोज में धीरे-धीरे पढ़ने का मुझे सोगता है खासकर इतिहास पढ़ने का तो उस नेट्रियल ही कठा होता गया और कुछ लोगों से फिर मुलाकात हुई तो मेवाद की जानने वाले थे पहले तो मैंने सोचा भई यह लोग लिख दें अच्छे पड़े लिखे लोग जब उन्होंने नहीं लुखा तो मैंने सोचा मैं लिखता हूं लेकिन मैं क्योंकि साइंस का आदमी था तो इसलिए मैं लगतार आठ साल तक पढ़ता रहा रिसर द्रिश्टी और इंडिया से लेकर और चोटी से चोटी किताब बन बनाए तो यह एक चीज और बताएं हमें कि यह विद्यार्थियों को अगर मेवाद का इतिहास जानना हो तो इस किताब को किस दृस्टी से पढ़ना चाहिए इसको आसल में हमने इसलिए लोजवानों को इस किताब को समर्पित किया है कि वो लोग अपना इतिहास जाने और वो यही सोचकर पढ़ें कि हम अपना इतिहास पढ़ रहे हैं मेवाद का इतिहास पढ़ रहे हैं लेकिन उस इतिहास को हम भारत के संदर्व में भी पढ़ें क्योंकि जो इतीयास भारत का है वही मेवात का तो इस में पढ़कर हमें भ्वोमी का क्या है ज्याने पर गादि के चीज को ज्यानण पर जगा सम्वेदंसील इलाके के रूप में आता है इसका इतिहास से क्या कुछ रिस्ता है सम्वेदंसीलता का अर्शल में मेवात का पूरा इतिहास देश भक्ती से बड़ा और लगभग 2000 साल तक बलकि पिछले 1000 साल तो ऐसे हैं मेवातियों के जो लगातार संगहर्सों के उमें जो भी आकरता आया है जब मुसल्मान हो गए में तब भी मुगल आये तो हसन खमयवाति ने बापर का मुकाबला किया उससे पहले जब मुसल्मान नहीं हुए थे तो महमुद घजनवी का मुकाबला किया तो यह पिछला 1000 साल पूरा संगहर्स के साल है मेवात के इतिहास के मतलब आजकल जो इतिहास नया रचा जा रहा है कि आक्रांताओं के साथ oni मिले रहते थे यह सच नहीं है बलकि अपने देश की तरफ से आक عن्ताओं के खिलाफ लड़ते थे notions के बारे में एक ऐसे हैंब नहीं मिलेगा कि यह बहूद बलके हमेसे ये मिलेगा कि अकरांटाओं का मुकाला किया, जब हसंखामेवाती ने बावर से मुकाला की आराणासांगए ने मिलका तो बावर नें ये कहा था कि आप मुसल्मान है और जो मेरा साथ देना चाहिए, तो हसंखामेवाती ने जो जवाब दिया उसवक्त, शांगा मेरा खूनी भाई यह हमारे बुद्रूबं भी स nell चलीं हम उमीद करते हैं कि हमारा देश भी यह दर्म-वताइज की जगह जो है वतन म theo हiza होतन वहतनों को समझेगा और मेवात तेक खोज जो आपने लिखी है आप नाम पढ़ सकते हैं सिदीक अहमद मेउसाहब की किताब है इसके इसको भी पढ़ेगा और आज के समय में अगर हम इतिहास को आज के समय में देखें तो उस एकता को भी महसूस करेगा जिसके लिए किताब लिखी गई है शुकृया से देखें